हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम लोग कक्षा दस की हिंदी पुस्तक Sparsh 2 का पाठ नंबर तेरह Teesri Kasam ke Shilpkar Shailendra के prashn uttar इस वीडियो में सॉल्व करने जा रहे हैं। तो ये जो पाठ था इसके लेखक का नाम था प्रहलाद अग्रवाल जी। इस पाठ की व्याख्या शब्दार्थ सहित पिछले वीडियो में हम लोग देख चुके हैं। तो बच्चे, जो बच्चे नए हैं जिन्होंने उस वीडियो को नहीं देखा है, आप उस वीडियो को देख लें ताकि आप इस वीडियो में आए हुए prashn uttar को अच्छी तरह से समझ लेंगे। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में इस पाठ Teesri Kasam ke शिल्प, शिल्पकार शैलेंद्र इस पाठ के prashn uttar को सॉल्व करते हैं। तो बच्चों, आपके NCERT बुक Sparsh 2 के इस पाठ में पृष्ठ संख्या चौरानवे पर जो प्रश्न हैं वो पहले कुछ प्रश्न आपको मौखिक प्रश्न दिए गए हैं। तो पहला प्रश्न उसमें क्या है, इस मौखिक प्रश्न के लिए क्या निर्देश दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो पंक्तियों में दीजिए। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है बच्चों, तीसरी कसम फिल्म के, फिल्म को कौन-कौन से पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। तो ये जो फिल्म था तीसरी कसम, जिसके कि निर्माता शैलेंद्र थे, उसको कौन-कौन सा पुरस्कार दिया गया था। आप उत्तर में क्या लिखेंगे, जैसा कि हम लोगों ने पाठ में देखा है, तीसरी कसम फिल्म को राष्ट्रपति द्वारा स्वर्ण पदक मिला तथा बंगाल फिल्म जर्नलिस्ट एसोसिएशन ने उसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया। इस फिल्म को मास्को फिल्म के फेस्टिवल में भी पुरस्कृत किया गया, ऐसा आप लिखेंगे। अगला प्रश्न है बच्चों, शैलेंद्र ने कितनी फिल्में बनाई। तो इस पाठ के जो मुख्य पात्र हैं शैलेंद्र जी, वो कितने फिल्में बनाए थे, इसके बारे में आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। तो आप उत्तर में लिखेंगे, शैलेंद्र ने मात्र एक फिल्म तीसरी कसम बनाई। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, राज कपूर द्वारा निर्देशित कुछ फिल्मों के नाम बताइए। तो अभिनेता राज कपूर जो काफ़ी मशहूर हैं फिल्म जगत में, हिंदी फिल्म जगत में, उन्होंने जो भी फिल्म बनाए उसमें से कुछ महत्वपूर्ण और मशहूर फिल्मों के नाम आपको बताने हैं। तो आप लिख सकते हैं कुछ फिल्मों के नाम। राज कपूर ने संगम, मेरा नाम जोकर, बॉबी, श्री 420, सत्यम शिवम सुंदरम आदि फिल्में निर्देशित की थी। ये सारे फिल्म उनके काफ़ी मशहूर और सुपरहिट फिल्म के हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, तीसरी कसम फिल्म के नायक व नायिकाओं के नाम बताइए। तो इसमें जो नायक और नायिका उनके नाम आपको पूछ रहा है और फिल्म में इन्होंने किन पात्रों का अभिनय किया, किस फिल्म की बात पूछा जा रहा है, तीसरी कसम में। तो इसमें जो नायक नायिका है और, और उस फिल्म में उन, उन्होंने किस पात्र का अभिनय किया है, ये दोनों आपको बताना है। आप उत्तर लिखेंगे, इस फिल्म में राज कपूर ने हीरामन का और वहीदा रहमान ने हीराबाई की भूमिका निभाई है।
अगला प्रश्न है बच्चों, फिल्म तीसरी कसम का निर्माण किसने किया? तो जैसा कि हम इस पाठ से जान गए हैं कि तीसरी कसम जो फिल्म था उसका निर्माण, यानी कि निर्माण मतलब होता है जो पैसा उसमें लगाते हैं, तो तीसरी कसम फिल्म का निर्माण शैलेंद्र ने किया था। शैलेंद्र जी इसके निर्माता थे। जो निर्माण करते हैं उसको निर्माता कहते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, राज कपूर ने मेरा नाम जोकर के निर्माण के समय किस बात की कल्पना नहीं की? तो राज कपूर जो बहुत बड़े निर्देशक थे, अभिनेता थे, निर्माता भी थे, वो मेरा नाम जोकर जब बना रहे थे तो उसकी वो किस बात की कल्पना भी नहीं किए थे जिसका जिक्र इस पाठ में किया गया है। आपको उत्तर में लिखना है। उत्तर में आप देंगे, राज कपूर ने मेरा नाम जोकर बनाते समय यह सोचा भी नहीं था कि इस फिल्म का एक ही भाग बनाने में छः वर्ष का समय लग जाएगा। तो उनको कितने वर्ष का समय लग गया था एक भाग बनाने में? छः वर्ष का। अगला प्रश्न है बच्चों, राज कपूर की किस बात पर शैलेंद्र का चेहरा मुरझा गया? तो राज कपूर और शैलेंद्र दोनों मित्र थे। जब वो अपनी फिल्म बनाने की बात राज कपूर से शैलेंद्र जी करते हैं तो फिर क्या हुआ कि उनका चेहरा मुरझा गया? तो उत्तर में आप लिखेंगे, तीसरी कसम की कहानी सुनने के बाद जब राज कपूर ने मेहनतनामा मांगा, यानी कि वो अपना फीस मांगे कि मैं इसमें काम करूंगा तो मुझे आप क्या फीस दोगे, तो शैलेंद्र का चेहरा मुरझा गया क्योंकि उन्हें ऐसी उम्मीद नहीं थी। दोनों मित्र थे तो शैलेंद्र को उम्मीद नहीं था कि इस तरह की प्रश्न राज कपूर जी उससे पूछ सकते हैं। और बच्चों हम लोगों ने देखा था इस पाठ में कि राज कपूर जी बस उनसे ऐसे ही दोस्ताना मजाक कर रहे थे। अगला प्रश्न है बच्चों, फिल्म समीक्षक राज कपूर को किस तरह का कलाकार मानते थे? जो फिल्म की समीक्षा करते हैं, यानी कि क्या उसमें कमी है, क्या गुण है, वो उसके अभिनेता सबकी भी समीक्षा करते हैं, तो वो राज कपूर के बारे में कैसे समीक्षा करते थे? आप उत्तर लिखेंगे, फिल्म समीक्षक राज कपूर को उत्कृष्ट कलाकार और आंखों से बात करने वाला कलाकार मानते थे। अगला अब है लिखित। अब अभी तक तो हम मौखिक देख रहे थे, अगला है अब अगला जो पार्ट है क्वेश्चन आंसर का वो है लिखित, यानी आपको लिख कर इसका जवाब देना होगा। और ये कितने शब्दों में आपको देना है? निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 25 से 30 शब्दों में लिखिए, ऐसा निर्देश दिया गया है। तो पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है लिखित में, तीसरी कसम के फिल्म को सेल्यूलाइट पर लिखी कविता क्यों कहा गया है? तो सेल्यूलाइट पर लिखा हुआ एक कविता के जैसा है, तीसरी कसम को ऐसा क्यों कहा गया है? तो आप उत्तर में लिखेंगे बच्चों, तीसरी कसम फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा लिखी साहित्यिक रचना है। तो फणीश्वरनाथ रेणु एक लेखक थे, उन्होंने एक साहित्यिक रचना लिखा था, उसी पर बेस्ड तीसरी कसम फिल्म बनाया गया। सेल्यूलाइट का अर्थ होता है किसी दृश्य को हूबहू कैमरे पर उतारना। तो कैमरा पर अगर किसी कल्पना, साहित्य की किसी कल्पना को एकदम हूबहू उतार दिया जाए तो उसे कहते हैं सेल्यूलाइट। उसका चित्र उसका चित्रांकन करना, यानी कि जैसा आप कल्पना कर रहे हैं बिल्कुल वैसा ही चित्र सामने में आप दर्शक को दिखा दें।
यह फिल्म भी कविता के समान भावुकता, संवेदना, मार्मिकता से भरी हुई कैमरे की रील पर उतरी हुई फिल्म है, इसलिए इसे सेलुलाइट पर लिखी कविता कहा गया है। तो इसमें जो जैसे कविता पढ़ करके हम भावुक हो जाते हैं, मार्मिक हो जाते हैं, इस फिल्म की जो को जो बनाया गया है, पटकथा लिखा गया है, जो डायलॉग लिखे गए हैं, गाने बनाए गए हैं, वो उसी तरह से मार्मिक था, उसी तरह से भावुकता लिए हुए था जैसा कि कविता होता है, इसलिए इसको ऐसा कहा गया है। अगला प्रश्न है बच्चों, तीसरी कसम फिल्म को खरीदार क्यों नहीं मिल रहे थे? तो फिल्म इतनी अच्छी बनी थी फिर भी खरीदार नहीं मिल रहे थे, ऐसा क्यों? उत्तर में आप क्या लिखेंगे? तीसरी कसम एक भावना प्रधान फिल्म थी, इस फिल्म की संवेदना को एक आम आदमी नहीं समझ सकता था। तो काफ़ी भावुक फिल्म था ये, संवेदना पर आधारित था, जिसको कि आम आदमी नहीं समझ सकते थे। और देखने वाले जो ज़्यादातर दर्शक होते हैं वो आम आदमी होते हैं। तो जो वितरक थे, जो पैसा इस फिल्म, जो फिल्मों से पैसा कमाते हैं उसका वितरण करके, वो समझते थे कि आम आदमी चूँकि इस फिल्म को अच्छे से नहीं समझ पाएगा तो दर्शक उतना सिनेमा हॉल तक नहीं पहुंचेगा, जिस कारण लाभ मिलने की उम्मीद बहुत कम थी, इसलिए उसे इसे खरीदार नहीं मिल रहे थे। इसलिए जो वितरक थे, जो सिनेमा को बेचते हैं, घर हर एक सिनेमा घर तक पहुंचाते हैं, वो वितरक इसको खरीदने के लिए तैयार नहीं हो रहे थे इस फिल्म को। शैलेंद्र के अनुसार कलाकार का कर्तव्य क्या है? तो अब शैलेंद्र इस फिल्म इस पाठ में बताते हैं कि एक जो कलाकार होता है उसका कर्तव्य क्या होता है। उत्तर में आपको लिखना है वो क्या बोले थे इसके बारे में। शैलेंद्र के अनुसार कलाकार का उद्देश्य दर्शकों की रुचि के आड़ में उथलेपन को थोपना नहीं चाहिए। तो बोलते हैं कि दर्शक अगर चाहे कि उथलापन या नीचापन कहीं पे, तो एक कलाकार को ऐसा डिमांड को पूरा नहीं करना चाहिए, बल्कि उनका परिष्कार करना चाहिए, बल्कि उनका इस तरह की अगर वो कैसी सोच रखते हैं अगर, तो ऐसे दर्शकों का हमें विरोध करना चाहिए। एज ए कलाकार, कलाकार का दायित्व स्वस्थ एवं सुंदर समाज की रचना करना है, विकृत मानसिकता को बढ़ावा देना नहीं है। तो वो बोलते हैं कि एक तरह से कलाकार भी काफ़ी हद तक समाज को सही तरीके से रास्ते पर चलाने के लिए जिम्मेदार होते हैं। अगला प्रश्न है, फिल्मों में त्रासद स्थितियों का चित्रांकन ग्लोरीफाई क्यों कर दिया जाता है? तो जो दुख वाले जो सीन होते हैं सिनेमा में, परेशानी वाले, उसको और बढ़ा चढ़ाकर, ग्लोरीफाई मतलब बढ़ा चढ़ाकर क्यों दिखाया जाता है? तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे बच्चों? फिल्मों में त्रासद को इतना ग्लोरीफाई कर दिया जाता है जिससे कि दर्शकों का भावात्मक शोषण किया जा सके। तो इस तरह से दिखाया जाता है दुख और परेशानी को, जिससे कि लोग भावुक होकर के इस उस फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा देखना पसंद करें। उनका उद्देश्य केवल टिकट विंडो पर ज़्यादा से ज़्यादा टिकटें बिकवाना है, कहाँ पर? सिनेमाघरों पर, और अधिक से अधिक पैसा कमाना होता है। किन का उद्देश्य होता है? वितरक का।
इसलिए दुख को बहुत बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं जो वास्तव में सच नहीं होता। दर्शक उसे पूरा सत्य मान लेते हैं, इसलिए वे त्रासद स्थितियों को ग्लोरीफाई करते हैं। तो जैसा कि वितरक चाहते हैं कि इस तरह का आप सिनेमा बनाइए जिससे कि टिकट खिड़की पर ज़्यादा से ज़्यादा दर्शक उमड़ें, ठीक उसी तरह का फिल्म निर्माता फिल्म बना देते हैं, जो कि शैलेंद्र जी सही नहीं मानते हैं। अगला प्रश्न है, शैलेंद्र ने राज कपूर की भावनाओं को शब्द दिए हैं, इस कथन से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर पाठ में बोला गया है कि तीसरी कसम जो फिल्म बनाया गया था शैलेंद्र जी के द्वारा, उसमें उन्होंने राजकुमार की भावनाओं को शब्द दिए। राजकुमार काफ़ी भावुक अभिनेता माने जाते थे, तो उन उनके भावनाओं को व्यक्त करने के लिए शब्द दिए गए थे शैलेंद्र के द्वारा इस सिनेमा में, ऐसा लोग कहते हैं। तो आप उसका उत्तर कैसे देंगे, आपको इसको व्यक्त करना है। राज कपूर अभिनय में मजे हुए, मजे, ये होगा मजे, मजे मजे हुए कलाकार थे और शैलेंद्र एक अच्छे गीतकार थे। राज कपूर की छिपी हुई भावनाओं को शैलेंद्र ने शब्द शब्द दिया। तो जो शैलेंद्र थे वो बहुत अच्छे गीतकार थे और राज कपूर थे वो बहुत अच्छे भावुक अभिनेता थे। तो दोनों आपस में एक दूसरे को काफ़ी सहयोग किए इस फिल्म में। राज कपूर भावनाओं को आँखों के माध्यम से व्यक्त कर देते थे और शैलेंद्र उन भावनाओं को अपने गीतों से तथा संवाद से पूरा कर दिया करते थे। दोनों में एक विशेष गुण था और दोनों की जोड़ी मिलकर इस फिल्म में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन की है। अगला प्रश्न है बच्चों, लेखक ने राज कपूर को एशिया का सबसे बड़ा शोमैन कहा है। शोमैन शोमैन से आप क्या समझते हैं? तो लेखक जो है प्रहलाद अग्रवाल जी, वो बोलते हैं राज कपूर एशिया के सबसे बड़े शोमैन है। तो शोमैन का मतलब क्या होता है, आपको बताना उत्तर में। शोमैन का अर्थ है अपनी कला के प्रदर्शन से ज़्यादा से ज़्यादा जन समुदाय इकट्ठा कर सके। तो वैसा व्यक्ति जो कि अपनी कला से ज़्यादा से ज़्यादा दर्शक को जुटा पाए उसे शोमैन कहते हैं। वह दर्शकों को अंत तक बांधे रखता है। जो भी वो काम कर रहा है, जो जिस तरह का भी कला वो दिखा रहा है, उस कला को देखने के लिए दर्शक अगर अंतिम क्षण तक रुके रहते हैं तो इसका मतलब वो शोमैन काफ़ी सफल हुआ अपने कार्य में। आगे आप क्या लिख सकते हैं, राज कपूर भी महान कलाकार थे, जिस पात्र की भूमिका निभाते थे उसी में समा जाते थे। तो राज कपूर का एक विशेष गुण था कि वो जिस पात्र की अभिनय करते थे उसी पात्र में डूब जाते थे, इसलिए उनका अभिनय सजीव था, उन्होंने कला को ऊंचाइयों तक पहुंचाया था। अगला प्रश्न है बच्चों, फिल्म श्री 420 के गीत रातों दसों दिशाओं में कहेंगी अपनी कहानियाँ पर संगीतकार जयकिशन ने आपत्ति क्यों की? तो ये इस शब्द पे रातों दस दिशाओं से कहेंगे अपनी कहानियाँ, इस पर जयकिशन जी को आपत्ति हुआ था, ऐसा क्यों, आपको उत्तर में लिखना है।
आप उत्तर देंगे, रात तो दसों दिशाओं में कहेंगी अपनी कहानियाँ पर संगीतकार जयकिशन को आपत्ति थी क्योंकि सामान्यतः दिशाएं चार होती हैं। वे चार दिशाएं शब्द का प्रयोग करना चाहते थे, लेकिन शैलेंद्र तैयार नहीं हुए। वे कलाकार का दायित्व मानते थे कि उथलेपन पर विश्वास नहीं करना चाहिए। तो ओके, अगला है आप पृष्ठ संख्या पंचानवे पर कुछ प्रश्न हैं जो कि आपको बच्चों बोला गया, निर्देश दिया गया, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पचास से साठ शब्दों में लिखिए। तो ये आपको पचास से साठ शब्द लिखना है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है बच्चों? पहला प्रश्न है, राज कपूर द्वारा फिल्म की सफल असफलता के खतरों के आगाह करने पर भी शैलेंद्र ने यह फिल्म क्यों बनाई? तो राज कपूर जी बोले थे शैलेंद्र से कि इस तरह की फिल्म असफल भी हो सकता है, फिर भी शैलेंद्र नहीं माने और फिल्म बनाए थे तीसरी कसम। तो ऐसा क्या था? आगे आप आंसर में लिखेंगे, शैलेंद्र एक कवि थे, उन्हें फणीश्वरनाथ रेणु की मूल कथा की संवेदना गहरे तक छू गई थी। उन्हें फिल्म व्यवसाय और निर्माता के विषय में कुछ भी ज्ञान नहीं था। तो वो फिल्म फणीश्वरनाथ रेणु का जो कहानी था उसकी संवेदना उसको उनके दिल तक कुछ छू गई थी। वो चाहते थे कि इस पर वो एक फिल्म बनाए और उनको निर्माता निर्देशक का जो निर्माता का खासकर जो काम है उसका अच्छा ज्ञान भी नहीं था, ना ही वो इतना अच्छा व्यवसाय यानी फिल्म व्यवसाय से भी परिचित ज़्यादा दिन नहीं थे। हालांकि वो इस फिल्म इंडस्ट्री में बहुत साल से थे, फिर भी उन्होंने इस कथा वस्तु को लेकर फिल्म बनाने का निश्चय किया। तो राज कपूर के मना करने पर भी वो इस कथा वस्तु जो कि फणीश्वरनाथ का कथा था उस पर वो फिल्म बनाने की सोचते हैं। उन्हें धन तथा लाभ का लालच नहीं था। राज कपूर द्वारा फिल्म की असफलता के खतरों से आगाह करने पर भी वह अपनी आत्मसंतुष्टि के लिए उन्होंने यह फिल्म बनाई। तो वो अपनी आत्मसंतुष्टि के लिए फिल्म बनाए, उन्हें ये नहीं लेना देना था कि इससे कितना पैसा कमाया जाएगा, उससे वो मतलब नहीं रखते थे। अगला प्रश्न है बच्चों, तीसरी कसम में राज कपूर का महिमामय व्यक्तित्व किस प्रकार किस तरह हीरामन की आत्मा में उतर गया, स्पष्ट कीजिए। तो राज कपूर जो हैं वो हीरामन के रोल में बिल्कुल ढल गए हैं, ऐसा कैसे, ये आपको बताना है उत्तर में। तो आप क्या लिखेंगे उत्तर में? आप लिखेंगे राज कपूर अभिनय अभिनय में प्रवण थे, वे पात्र को अपने प्रवण मतलब प्रवीण, ठीक है ना, वो अपने काम में काफ़ी एकदम मजे हुए थे। वे पात्र को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते थे, ठीक है, बल्कि उसको जीवंत कर देते थे। तो जो भी वो एक्टिंग करते थे उसी एक्टिंग में वो डूब जाते थे, उनका अपना जो व्यक्तिगत कैरेक्टर था उसको उस पर हावी नहीं होने देते थे। तीसरी कसम में भी हीरामन पर राज राज कपूर हावी नहीं था, तो हीरामन ज़्यादा उसमें दिखा है, राज कपूर का अपना कैरेक्टर जो अपना उनका पर्सनल जो पर्सनैलिटी था उसमें बहुत कम दिखा, बल्कि राज कपूर ने हीरामन की आत्मा को आत्मा दे दी। तो वो राज कपूर बिल्कुल ही हीरामन के ही रूप में ढल गए हैं उसमें। उसका उकड़ू बैठना, नौटंकी किबाई में अपनापन खोजना, गीत गाता गाड़ीवान और सरल देहाती मासूमियत को चरम सीमा तक ले जाते हैं, इस तरह के रोल वो उसमें करते हैं। इस तरह उनका महिमामय व्यक्तित्व हीरामन की आत्मा में उतर गया। तो काफ़ी महान अभिनेता थे और वो हीरामन में बिल्कुल ढल गए थे उस अभिनय में। लेखक ने ऐसा क्यों किया कि तीसरी कसम ने साहित्य रचना के साथ शत प्रतिशत न्याय किया है? तो लेखक जो प्रहलाद अग्रवाल जी हैं वो बोलते हैं कि तीसरी कसम जो है वो साहित्य रचना के साथ पूरा पूरा एकदम जस्टिफाई किया हंड्रेड परसेंट। ऐसा वो क्यों कहते हैं? आपको उत्तर में लिखना है। उत्तर में आप लिखेंगे बच्चों, तीसरी कसम फिल्म फणीश्वर नाथ रेणु की पुस्तक मारे गए गुलफाम। तो उनकी जो पुस्तक थी फणीश्वर नाथ रेणु जी का, उस पुस्तक का शीर्षक था माले गए मारे गए गुलफाम, उसी पर आधारित था तीसरी कसम फिल्म। शैलेंद्र ने पात्रों के व्यक्तित्व, प्रसंग, घटनाओं में कहीं कोई परिवर्तन नहीं किया। तो उस फिर उस कहानी में जैसे जैसे पात्र थे, उनका व्यक्तित्व जैसा था, प्रसंग जैसा था, सेम टू सेम वो इस फिल्म में दिखा दिए। कहानी में दी गई छोटी से छोटी बारीकियाँ, छोटी छोटी बातें फिल्म में पूरी तरह उतार दी गई। तो जैसा फिल्म उन्होंने फणीश्वर नाथ रेणु जी ने लिखा था, बिल्कुल शैलेंद्र वैसा ही फिल्म को बना दिए। शैलेंद्र ने धन कमाने के लिए फिल्म नहीं बनाई थी, इसलिए वो उसमें किसी तरह का परिवर्तन या मिर्च मसाला अपनी तरफ से नहीं डाले। उनका उद्देश्य एक सुंदर कृति बनाना था। उन्होंने मूल कहानी को यथारूप में प्रस्तुत किया। उनके योगदान से एक सुंदर फिल्म तीसरी कसम के रूप में हमारे सामने आई है। तो उनको भले ही नुकसान हो गया, वितरक नहीं मिलते थे, लेकिन वो जैसा फणीश्वर नाथ रेणु जी का कथा था बिल्कुल वैसा ही फिल्म में दिखा दिए। लेखक ने इसलिए कहा है कि तीसरी कसम ने साहित्य रचना के साथ शत प्रतिशत का न्याय किया है। इसलिए प्रहलाद जी बोलते हैं, प्रहलाद अग्रवाल जी जो कि इस पाठ का पाठ के लेखक हैं, कि तीसरी कसम जो फिल्म थी वो साहित्य रचना के साथ पूरा शत प्रतिशत न्याय करता है करता है, मतलब उसमें बिल्कुल भी फेरबदल नहीं हुआ। अगला प्रश्न है बच्चों, शैलेंद्र के गीतों की क्या विशेषता है, अपने शब्दों में लिखिए। तो शैलेंद्र जी जो गीत गाते थे उसकी क्या विशेषता थी, आपको अपने शब्दों में लिखना है। तो शैलेंद्र जी कवि भी थे और गीतकार भी थे। आपको आप उत्तर में लिखेंगे, शैलेंद्र के गीत भावपूर्वक थे, भावपूर्ण थे। उन्होंने धन कमाने की लालसा में गीत कभी नहीं लिखे। उनके गीतों की विशेषता यह है यह थी कि उसमें घटियापन या सस्तापन नहीं था। तो कहानी तो लिखते, गीत तो लिखते थे, काफ़ी भावुक गीत लिखते थे, लेकिन उसमें वो घटियापन बिल्कुल भी नहीं डालते थे। उनके द्वारा रचित गीत उनके दिल की गहराइयों से निकले हुए थे, अतः वे दिल को छू लेने वाले गीत थे। यही कारण है कि उनके लिखे हर गीत अत्यंत लोकप्रिय भी हुए। उनके गीतों से करुणा, संवेदना आदि के भाव बिखरे हुए थे। तो वो काफ़ी भावुक और काफ़ी करुणा से भरे हुए गीतों को बिल्कुल ओरिजिनल रूप में ही लिखा करते थे, जैसा कि फिल्म में होना चाहिए। बच्चों, अगर आप इस चैनल पे Hindi ki padhaai पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी नया वीडियो मैं इस पर अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले मिल जाए।
आगे बच्चों हम लोग प्रश्न देखते हैं पांचवा, फिल्म निर्माता के रूप में शैलेंद्र की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। तो एक फिल्म निर्माता के रूप में शैलेंद्र जी जो थे वो कैसे थे, इस पर आपको अब प्रकाश डालना है, आपको अपने विचार रखने हैं। आप उत्तर में लिखेंगे, फिल्म निर्माता के रूप में शैलेंद्र की पहली और आखिरी फिल्म तीसरी कसम ही थी। मतलब उन्होंने बस एक ही और आखिरी फिल्म बनाया। उनकी फिल्म यश और धन की इच्छा से नहीं बनाई गई थी। शैलेंद्र ने साहित्य रचना को बेहद ईमानदारी के साथ पर्दे पर उतारा। शैलेंद्र ने न केवल कहानी को पर्दे पर उकेरा बल्कि हीरामन और हीराबाई की भावनाओं को शब्द भी दिए। तो आप लिखेंगे कि शैलेंद्र जी बहुत ही अच्छा इसमें प्रदर्शन करते हैं। वो धन और किसी और लालसा से इस फिल्म के निर्माण नहीं करते, बल्कि साहित्य का असल रूप लोगों के सामने में दिखाना चाहते थे। आगे आप क्या लिखेंगे बच्चों, उनकी संवेदनशीलता पूरे फिल्म में नजर आती है। बेशक इस फिल्म को खरीदार नहीं मिले, पर शैलेंद्र को अपनी पहचान और फिल्म को अनेकों पुरस्कार मिले और लोगों ने इसे सराहा। तो भले पैसा उन वो नहीं कमाए, पर इससे उनको काफ़ी अच्छा नाम मिला, कई पुरस्कार मिला और आत्मसंतुष्टि भी मिला। अगला प्रश्न है बच्चों, शैलेंद्र के निजी जीवन की छाप उनकी फिल्म में झलकती है कैसे, स्पष्ट कीजिए। तो वो जैसे निजी जीवन में थे वैसे ही उनकी फिल्मों में भी दिखता है, कैसे आपको बताना है। आप उत्तर देंगे, शैलेंद्र के निजी जीवन की छाप उनकी फिल्मों में झलकती है कैसे। शैलेंद्र ने झूठे अभिजात को कभी नहीं अपनाया। तो झूठा जो दिखावा होता है उसको वो कभी भी असल ज़िंदगी में भी नहीं अपनाते थे और फिल्मों में भी नहीं दिखाते थे। उनके गीत भाव प्रवण थे, भाव प्रवीण थे, यानी कि उनके जो गीत होते थे उसमें भावना ज़्यादा होता था, दुरा नहीं, मतलब ज़्यादा परेशानी या ना समझने वाला चीज़ उसमें नहीं होता था। उनका कहना था कि कलाकार का यह कर्तव्य है कि वह उपभोक्ता की रुचियों का परिष्कार करने का प्रयत्न करें। तो वो बोलते हैं कि कलाकार जो है वो अगर दर्शक कुछ इस तरह की चीज़ देखना चाहते हैं जो सही नहीं है समाज के दृष्टिकोण से, तो उसका हमें परिष्कार यानी विरोध भी करना चाहिए। उनके लिखे गए गीतों में बनावटीपन नहीं था। उनके गीतों में शांत नदी का प्र, का प्रभाव भी था और गीतों का भाव समुद्र की तरह गहरा भी था। यानी कि वो नदी के प्रवाह की तरह काफ़ी अच्छे गीत लिखते थे जो सुनने में काफ़ी कर्णप्रिय हुआ करते थे। साथ ही साथ उनमें काफ़ी अच्छे भाव यानी गहरे भाव हुआ करते थे, जैसे समुद्र की गहराई होती है। यही विशेषता उनकी ज़िंदगी की थी और यही उन्होंने अपनी फिल्म के द्वारा साबित किया। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं बच्चों। आगे अगला प्रश्न होगा, लेखक के इस कथन से कि तीसरी कसम फिल्म कोई सच्चा कवि हृदय ही बना सकता है, आप कहाँ तक सहमत हैं, स्पष्ट कीजिए। तो प्रहलाद जी बोलते हैं कि तीसरी कसम जो फिल्म है वो एक सच्चा हृदय वाला जो कवि होगा वो ही बना सकता है, कैसे, आपको उसको स्पष्ट करना है। तो आप उत्तर देंगे, लेखक के अनुसार तीसरी कसम फिल्म कोई सच्चा कवि हृदय ही बना सकता है, जिस जिसका हृदय कवि वाला हो, ऐसा बोल रहे हैं प्रहलाद जी।
लेखक का यह कथन बिल्कुल सही है, क्योंकि इस फिल्म की कलात्मकता काबिल तारीफ़ है। तो इस फिल्म में कला भर भर कर एकदम कूट कूट के भरा गया है, जो कि एक कवि यानी शैलेंद्र जैसे लोग ही ऐसी कला भर सकते हैं बच्चों। शैलेंद्र एक संवेदनशील तथा भावप्रवण भावप्रवीण कवि थे और उनकी संवेदनशीलता इस फिल्म में स्पष्ट रूप से मौजूद है। यह संवेदनशीलता किसी साधारण फिल्म निर्माता में नहीं होती है। तो इस तरह से आप इसका उत्तर दे सकते हैं कि वो चूँकि एक कवि थे, साहित्य का उनको अच्छा जानकारी था, इसीलिए वो ऐसी फिल्म बना पाएँ। अब आगे का जो प्रश्न है उसमें आपको क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित के आशय स्पष्ट कीजिए। तो पाठ से कुछ पंक्ति दिए गए हैं जिनका कि आपको आशय स्पष्ट करना है, यानी कि क्या अर्थ निकलता है इसका वो आपको बताना है। तो अगला प्रश्न है बच्चों, वह तो एक आदर्शवादी भावुक कवि था जिसे अपार संपत्ति और यश तक की इतनी कामना नहीं थी जितनी आत्मसंतुष्टि के सुख की अभिलाषा थी। तो इस इन पंक्तियों के द्वारा प्रहलाद जी क्या बोलना चाहते हैं, आप उत्तर में लिखेंगे बच्चों। इन पंक्तियों में लेखक का आशय है कि शैलेंद्र एक ऐसे कवि थे जो जीवन में आदर्शों और भावनाओं को सर्वोपरि मानते हैं। जब उन्होंने भावनाओं, संवेदनाओं व साहित्य की विद्याओं के आधार पर तीसरी कसम फिल्म का निर्माण किया तो उनका उद्देश्य केवल आत्मसंतुष्टि था, ना कि धन कमाना। तो ऐसे आप उत्तर लिख सकते हैं। अगला जो प, आ, कुछ पंक्ति लिया गया है पाठ से वो है, उनका यह दृढ़ मंतव्य मंतव्य था कि दर्शकों की रुचि की आड़ में हमें उथलेपन को उन पर नहीं थोपना चाहिए। कलाकार का यह कर्तव्य भी है कि वह उपभोक्ता की रुचियों का परिष्कार करने का प्रयत्न करे। तो ये शैलेंद्र के बोले हुए पद हैं, तो पंक्तियां हैं, तो इसका अर्थ आपको आशय स्पष्ट करना है। आप उत्तर में लिखेंगे, फिल्म श्री 420 के एक गाने में शैलेंद्र ने दसों दिशाओं शब्द का प्रयोग किया। तो संगीतकार जयकिशन ने उन्हें कहा कि दसों दिशाएं नहीं, चारों दिशाओं का होना चाहिए, क्योंकि लोग चार दिशाओं को जानते हैं, देश यहाँ दस होगा, दस दिशाएं नहीं जानते हैं। लेकिन शैलेंद्र का कहना था कि फिल्म निर्माताओं को चाहिए कि दर्शकों की रुचि को ठीक करे, यानी कि ऐसा नहीं है कि जैसा आप मन में रखे हुए हैं बिल्कुल वैसा ही आपको फिल्म में देखने को मिलेगा, कुछ नया भी होगा उसको भी आपको स्वीकार करना है, ऐसा दर्शकों को तैयार रहना चाहिए। उथलेपन उन पर नहीं थोपना चाहिए, मतलब जैसा रटा रटाया उनके मन में एक है फिल्म देखने का, बिल्कुल वैसा ही हम उनके सामने नहीं परोस दें। अगला पंग, पंक्ति है, व्यथा आदमी को पराजित नहीं करती, उसे आगे बढ़ने का संदेश देती है। इसका क्या आशय है इस पाठ में? तो बच्चों आप लिखेंगे कि इस इन पंक्तियों के द्वारा यह पंक्ति लेखक ने शैलेंद्र के गीतों के संदर्भ में लिखी है। कौन लिखे हैं? लेखक यानी प्रहलाद जी। शैलेंद्र के गीत केवल मनोरंजन के लिए नहीं बल्कि ज़िंदगी से जूझने का संदेश भी देते हैं। तो बताते हैं कि वो जो ऐसे गीत लिखते हैं जो सिर्फ मनोरंजन का नहीं होता है फिल्म में, बल्कि कुछ संदेश भी देता है समाज में। अपने गीतों द्वारा वह संदेश देना चाहते थे कि यहाँ पे ये ऐसा वाला की होगा कि थक हार कर बैठ जाना उचित नहीं होता, अपितु बार बार प्रयास करनी चाहिए। तो वो अपने गीतों से हमेशा ये संदेश देते थे कि हमें थक कर किसी चीज़ से परेशान होकर रुकना नहीं चाहिए, बल्कि लगातार प्रयास करना चाहिए। हर व्यथा और गलतियों से सबक लेना चाहिए। माने हम ज़िंदगी में अगर कुछ गलती करते हैं तो उससे हार नहीं मानना चाहिए, बल्कि हमें आगे के लिए सबक लेना चाहिए। अगला प्रश्न पंक्ति है, दरअसल इस फिल्म की संवेदना किसी दो से चार बनाने वाले की समझ में समझ से परे है। तो प्रहलाद जी इसके बारे में क्या बोल रहे हैं, क्या आशय है उनका इस पंक्ति से? आप उत्तर देंगे, तीसरी कसम फिल्म की संवेदना किसी आम आदमी के समझ से परे थी, ये प्रहलाद जी बोलना चाहते हैं। अन्य फिल्मों की तरह जिनका उद्देश्य सिर्फ लाभ कमाना होता है, क्या लाभ? पैसा, पैसा के रूप में लाभ कमाना होता है, कि आ, किस तरह से इसमें सस्ते लोक लुभावने मसालों को नहीं डाला गया है, उस तरह से, इस तरह से, यहाँ होगा इस तरह से, ठीक है, इस तरह से इसमें सस्ते लोक लुभावने मसालों को नहीं डाला गया, किसमें? तीसरी कसम में। आगे है बच्चों अगला प्रश्न, पंक्ति है, उनके गीत भाव प्रवण थे दुरूह नहीं। तो इसका अर्थ क्या बोलना चाह रहे हैं लेखक प्रहलाद जी? वो बोलते हैं शैलेंद्र के गीत सीधी साधी भाषा में सरसता व प्रवाह लिए हुए थे। इनके गीत भावनात्मक, गहन विचारों वाले तथा संवेदनशील थे। तो बोलते हैं कि शैलेंद्र जी के जो गीत होते थे वो काफ़ी भावुकता लिए हुए, संवेदनशील हुआ करते थे, फिर भी वो काफ़ी सरल और प्रवाह लिए होते थे, जो कि गाना सुनते समय काफ़ी अच्छा लगता था। तो बच्चों इस तरह से इस पाठ के prashn uttar समाप्त हुए। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपकी सहायता करेगा ये वीडियो। तो आप वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट करके लिखिएगा आपको इस वीडियो से कितना लाभ मिला। साथ ही साथ अगर आप वीडियो पर, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो ये सबसे पहले आप तक जाए, क्योंकि आप मेरे सब्सक्राइबर बन चुके रहेंगे। धन्यवाद बच्चों देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए पार्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।